अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो जी ramzan को लेके अभी भी वाईटी पे बहुत सारी बातें हो रही है।
हाथ मार दी, तुमने किसी के पेट पे हाथ मार दी, लात मार दी, ये सारा आइडिया देने वाली ना फसादन है। फिर फसादन के आइडिया से इसने इसके पुराने चैनल पे वीडियो बनवा के डाली। अगर क्या इसको चाहिए कि इसके नौकर चैनल ना चलाए, कुछ ना करे, तो फिर ये वीडियो भी डलवाने का क्या मतलब था? क्यों डलवाई भाई? अपने काम के लिए तुम लोग किसी से चैनल भी चलवा लोगे, वीडियो भी बनवा लोगे। जैसे कि कौसर, कौसर का ऐसे तो चैनल नहीं है, ऐसे तो कोई वीडियो नहीं आती है, लेकिन जब ये लोग घूमने गए हुए थे वो टाइम पे कौसर का जो बोला जा रहा था कि उसने हाथ काटी, नस काटी, ये काटी, वो काटी, तो वो टाइम पे फिर पिटारा ने वीडियो बना के डालने लगाई थी ताकि वो खुद को क्लियर कर सके। और हमेशा यही क्यों होता है पिटारा, जिससे तेरे को वीडियो नहीं चाहिए, चैनल नहीं चलना चाहिए, जब खुद को क्लियर करना होता है तो तू बराबर उन लोगों से वीडियो बनवा लेती है। कितनी सेल्फिश और घटिया औरत है ना पिटारा तू। अब रमज़ान ने क्या वीडियो बनाया, यही वीडियो कि मैंने देखा नहीं कैसे कमेंट आ रहे थे, आ, मेरी पिटारा बाजी के लिए ऐसे ऐसे कमेंट आए, वो टाइम पे मैंने पढ़ा नहीं, और फिर जब अगले दिन मैंने कमेंट पढ़ा तो मुझे बड़ी शर्मिंदगी हुई, मुझे बहुत बुरा लगा। हालांकि आप लोग देखे होंगे अगर वो लाइव, तो ये बाकायदा सारे कमेंट पढ़ रहा था और अपने आप को ना पिटारा का आ, मतलब ऐसा लग रहा था जैसे इसको प्राउड फील हो रहा था कि पिटारा इसकी रखेली है, इस तरह से ये मुस्कुरा रहा था, सारे कमेंट पढ़ रहा था, रिप्लाई दे रहा था, अपने आप को हीरो समझ रहा था। और फिर आके वीडियो में बोल रहा है कि मैंने तो देखा ही नहीं कि क्या कमेंट आ रहे थे, जब मैंने दूसरे दिन देखा तो मुझे बड़ा बुरा लगा, बहुत बुरा लगा इसको। अच्छा, इसकी वीडियो के नीचे ना कमेंट आए हुए थे, इसको किसी ने शराबी करके लिखा, तो ये इसको रिप्लाई दे के क्या बोल रहा है पता है कि तुम भी जाके शराब पी लो, गटर का पानी पी लो, तुम भी शराबी बन जाओ, तुम किसी शराबी बाप की औलाद हो, तुम शराबी बाप की बेटी हो, इस तरह से ये रिप्लाई देते। तो तू ऐसे कमेंट का रिप्लाई कैसे दे सकता है? तू खुद साबित कर रहा है कि तू शराबी है, तू शराब पी के बैठा हुआ था, है ना? तो तुझे फिर कमेंट आया तो क्यों बुरा लग रहा है? वो दिन भी तुझे कमेंट आ रहे थे तू टल्ली है, तू नशे में बैठा है, तुझे कुछ दिख नहीं रहा है क्या, ये वो। वो दिन तो तू पता नहीं बहकी बहकी बातें कर रहा था, और ये सब वीडियो के नीचे अगर तुझे कमेंट आया शराबी करके तो तू उसको उल्टे सीधे जवाब दे रहा है, और फिर तू खुद साबित कर रहा है कि तू शराबी है, तू शराब पी के बैठा हुआ था, वरना वही टाइम पे मैसेज क्यों नहीं दिखे, अगले दिन क्यों दिखे? मतलब अगले दिन होश आया तुझे, उसके बाद में तूने वो मैसेज देखा और तूने क्या बोला कि वो टाइम पे मुझे मैसेज नहीं दिखे, अगले दिन दिखे। अगर इसको मैसेज अगले दिन दिखे तो वही टाइम पे इसने लाइव प्राइवेट कैसे किया? अब ये बात सोचने वाली है, क्योंकि वो टाइम पे तो इसको मैसेज दिखे ही नहीं थे। और इसने क्या बोला है कि लाइव मैंने प्राइवेट किया, चैनल मैंने डिलीट किया, जब मुझे शर्मिंदगी हुई ना तो मैंने लाइव प्राइवेट कर दिया था वही टाइम पे, और मैंने जो चैनल है वो अगले दिन मैंने डिलीट किया, जब मुझे मैसेज दिखे अगले दिन तो इसने चैनल डिलीट किया। तो वो टाइम पे तो तूने मैसेज देखा ही नहीं था, तो फिर वो लाइव कैसे प्राइवेट कर दिया तूने? कितना झूठ बुलवाएंगी पिटारा, किसी की क- गरीबी का, किसी के रिजक रोटी का किस तरह से तू फायदा उठाएंगी, कितना गिरेंगी पिटारा, तेरे को शर्म आनी चाहिए, डूब के मर जाना चाहिए। साफ उसकी बातों से नजर आ रहा है, साफ पता चल रहा है कि वो टाइम पे ना आ, मतलब इसको पता ही नहीं था कि क्या कमेंट आए है क्या नहीं आए है। और अगले दिन इसको पता चला है, जब इसको होश आया है ना तब इसको पता चला है। तो वो टाइम पे फिर कौन प्राइवेट किया, और लोगों ने, देखने वालों ने देखे भी है कि अचानक से कोई आया, ramzan डर के एकदम पीछे हो गया था और अचानक से वो लाइव प्राइवेट हो गई और अगले दिन शाम तक चैनल डिलीट हो गया। तो इससे पता नहीं चल रहा है कि आते साथ में गोंचू ने इसकी लाइफ प्राइवेट किया है और अगले दिन इसने माफ़ी तलाफी किया है, तो इसका चैनल उन लोगों ने डिलीट किए है। अब इस चीज़ से ये बचने की कोशिश कर रही है कि मैंने नहीं की हूँ। घटिया औरत, तू ये चैनल से अपनी रोजी रोटी बोल बोल के तुम लोग सलमा के आगे पगड़ियाँ डा-, डालते रहे कि ये हमारे बच्चों की, अ, रोजी रोटी का सवाल है, मत ये मुद्दा लेकर आओ वरना हमारी रोजी रोटी बंद हो जाएंगी अगर हमारा चैनल बंद हुआ तो। लेकिन तुम लोग दूसरों के चैनल तो फटाफट डिलीट कर देते हो। एक दिन में ये आदमी को ना 2000 सब्सक्राइबर मिले थे एक रात में, और पिटारा को बर्दाश्त नहीं हुआ कि भाई एक रात में 2000 मिल रहे हैं तो कहीं ऐसा ना हो कि ये मेरे और गोंचू के आगे निकल जाए, इसके लिए पहले पहले इसका चैनल डिलीट करो। इसका मतलब है वाईटी पे रह के सिर्फ और सिर्फ मैं कमाऊंगी, कौसर और ये ramzan Anita जैसे लोग नहीं कमाएंगे। कितनी घटिया सोच है पिटारा तेरी। अगर के वो अपनी, अ, रूटीन डालेगा या अपने शॉर्ट बना के डालेगा, अगर थोड़े बहुत पैसे उससे बनते हैं, उसको मिलते हैं, तो इसको क्या प्रॉब्लम है। और ये इसको पिटारा को बड़ी तकलीफ हुई कि तुम लोग कॉल कर करके राब्ते कर रहे हो, कॉल कर करके राब्ते कर रहे हो, तो कैसे कर रहे हो भाई? हाँ, नंबर जब उसने चैनल के ऊपर डाल के रखा था तो ही लोगों ने राब्ते किए ना, वरना लोग आके तुम्हारे घर के अंदर से तो नंबर लेके नहीं गए। लेकिन ये देखो कि आप लोग एक बात के ऊपर गौर करो, कितने सारे यूट्यूबर है, मिलियनों वाले यूट्यूबर है, उनके घर में भी काम वाले होते हैं, उनके, उनके भी खुद के चैनल होते हैं, जितना हो सकता है ना उन लोग प्रमोट करते रहते हैं। आप लोगों को पता है फराह खान है जो, उसका जो, अ, मेड है घर में, जो उसका कुक है, उसका चैनल है, और उसको वो प्रमोट भी करती है, वो उसके ऊपर काम भी करती है और उसके ऊपर उसको अच्छा खासा देती है। लेकिन वहीं पे अगर आप लोग पिटारा को कंपेयर करोगे तो इसका ये मतलब है कि ना ही तो मेरे कोई रिश्तेदार चैनल चलावे, ना ही मेरे मेड चैनल चलावे और ना ही कौसर चलावे। मतलब इसका ये है कि बस मैं च-, मैं अकेली चैनल चलाऊं, मैं अकेली कमाऊं, और अगर कोई और ने चैनल खोल लिया, जो भी मेरा मेड रहेगा, अगर उसने चैनल खोल लिया तो मैं उसको नहीं रखूंगी। अब ऐसा कौन करता है बताओ, जिसके घर में काले पीले धंधे होंगे, जिसके घर में, अ, नाजायज काम होंगे, दो नंबर काम होंगे, वही इंसान चाहेगा ना कि उसके घर में कैमरा ना घूमे। देखो ना वो गोंचू को भी कहाँ कैमरा घर में घुमाने देती है।
ताकि उसकी असलियतें ना खुल जाए, उसका फ्रॉड ना पता चले, उसके यार ना दिख जाए, ये ना पता चले कि वो अभी इस टाइम पे तो घर पे ही नहीं है। याद है आप लोगों को Babar की वाइफ रात के टाइम पे इसके घर पे गई थी तो तैयबा से पूछी मम्मा कहाँ है, तो उसने बोली मम्मा घर पे नहीं है। वो रात के ग्यारह साढ़े ग्यारह बारह बजे घर पे नहीं थी और वो टाइम पे असगर आया हुआ था। तो कैमरा घुमाने से ना ये इस तरह से पकड़े जाती है। ramzan रात को लाइव लगा के बैठा था तो घर की बेल बज गई रात को ढाई बजे, तो पकड़े गई कि ये रात के ढाई ढाई बजे भी घर में नहीं रहती है। बस ये रीजन है कि ये नहीं चाहती है कि नौकरों के चैनल हो, नौकरें कैमरा घुमा सके, ये नहीं चाहती है। बाकी ramzan ने ये भी बोला कि मैं यहाँ से जाऊंगा तो मैं सितारा बहन से माफ़ी मांग के जाऊंगा, मैं, अ, टकले काले बैगन जीजा जी से बहनोई से माफ़ी मांग के जाऊंगा। मतलब बहन बहन बुलवाने से पिटारा तो बहन थोड़ी हो जाएंगी। हमने देखे है ना कैसे तू सीना खोल खोल के उसको दिखाती है, तू पूछती है मैं कैसी लग रही हूँ। कौन बहन है जो अपने भाई को इस तरह से पूछती है कि मैं कैसी लग रही हूँ? कौन बहन है जो अपने भाई के सामने सीना खोल के उसके एकदम मुंह के पास लेके जाती है? कौन बहन है जो अपने भाई के सामने नुमाइश करती है अपने जिस्म की? अब तू उसको वीडियो बना के बहन बोलने के लिए लगा रही है ताकि लोगों को यकीन हो कि तू उसकी रखेल, अम, समझ रहे हो ना, नहीं है। हाँ, वो तो हमें पता चलता है पिटारा कि तू किस किस लिए यूज करती है नौकरों को। तू बोल रही थी ना कि काम पड़े रहता है फिर भी मैं कुछ नहीं बोलती हूँ, मैं सोचती हूँ रहने दो, ये काम बाद में कर लेना। क्यों रहने दो? हाँ, तू जब हस्बैंड को इतना निचोड़ के यूज करती है, कौसर गो-, वो जो तेरी सौतन है उसको इतना निचोड़ के तू यूज करती है, तो ramzan को क्यों नहीं पिटारा? क्योंकि वो तेरे ही साथ बिजी रहता है। तू बोल रही थी ना रात को ग्यारह ग्यारह बजे सो के उठता है, यही बता रही थी ना। अब रात भर तेरे साथ जगेगा तो ग्यारह बजे ही सो के उठेगा ना, वरना गोचू क्यों नहीं ग्यारह बजे सो के उठता? सोचो, गोचू क्यों नहीं उठता? गोचू जल्दी सो जाता है ना, उससे तेरे को कोई काम नहीं रहता रात का, उससे तेरे को कोई हवस नहीं बुझानी होती है। तू बुझाती किसके साथ में है? ramzan के साथ। पूरी रात वो तेरे साथ जगता है, जिसके लिए फिर वो रात को ग्यारह बजे उठता है सुबह में। और तू तो ग्यारह बजे भी नहीं उठती है, तू शाम को पाँच बजे उठती है। तो उसमें ramzan की तो गलती नहीं है, गलती तेरी है पिटारा, तेरी हवस के लिए जगता है ना वो। तो फिर आके ये बताना कि वो दिन में ग्यारह बजे सो के उठता है, उससे तू ramzan को नहीं अपनी औकात को दिखा रही थी, ramzan को गंदा नहीं कर रही थी तू, तू अपना असलियत दिखा रही थी, तू अपना गंदा जो सच है ना उसको एक्सपोज कर रही थी कि देखो इसको मैं रात भर जगाती हूँ तो ये ग्यारह बजे उठता है, वरना और भी लोग हैं तेरे घर में जो ग्यारह बजे नहीं उठते हैं। गोचू तो खुद ही दिखाता है कि मैं सुबह जल्दी उठ जाता हूँ, रात को जल्दी सो जाता है। किस तरह का रिश्ता है? तू बोल रही थी कि वो जाके सौतन के पास सोता है तो मुझे जलन होती है, मुझे नहीं बर्दाश्त होता है, मेरे सीने में भी दिल है, मैं भी इंसान हूँ।
तो फिर, अ, मतलब उसके साथ तुझे रिलेशन रखना भी नहीं है, सोना भी नहीं है, और फिर तुझे जलन भी दिखानी है। नहीं पिटारा, तुझे बिल्कुल भी जलन नहीं है। वो बारह बच्चे भी पैदा कर लेगा ना बारह साल में कौसर के साथ में, तो भी तुझे कोई जलन नहीं है, क्योंकि तू खुद नहीं चाहती है कि तू उसके साथ में सोए, उसके साथ में तू मियाँ बीवी वाला रिश्ता रखे। तेरे को कोई लेना देना नहीं है गोंचू से। वो तूने सिर्फ इसलिए बोली ताकि तू कंटेंट बनाने के लिए लोगों को बताए कि मैं तो आऊंगी कौसर का नाम लेके। वो पता है पिटारा, तू अगर उसका नाम नहीं लेंगी तो तुझे व्यूज कैसे आएंगे। तो यहाँ पे ना जलन इसको सिर्फ और सिर्फ अपने यारों के लिए होती है, बिल्कुल भी इसको कौसर से किसी चीज की, ये सोने वाली चीज की ना कोई जलन नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। और ये बिल्कुल बिल्कुल भी रिश्ता नहीं रखती है गोंचू के साथ में रिलेशन। इसके लिए वो रोज जल्दी सो जाता है और सुबह जल्दी उठ जाता है। और ramzan क्यों नहीं उठता है वो आप लोग समझ ही गए होंगे, जबकि ये कराची में भी रह चुका है, वहां पे जल्दी उठ जाता था, मुर्गे के साथ में ये भी बांग देता था, लेकिन यहाँ पे नहीं उठता है। बाकी झाड़ू वाली चुड़ैल भी इसके घर में रह रही थी, है ना, उसकी बेटी भी रहती है, उन लोग भी लेट नहीं उठते क्योंकि उनके साथ में भी ये टकाटक नहीं कर रही होती है ना। ramzan ही लेट क्यों उठता है अब आप लोग खुद समझ जाओ। और ये बातें मैं तो नहीं लेकर आई, पिटारा ने खुद लेकर आई है, पिटारा ने खुद असलियत बताई है कि वो भी लेट उठती है और ramzan भी लेट उठता है। तो पिटारा इसको भाई बोल के, मतलब इसको बहन, पिटारा बहन ये बुलवाने की ज़रूरत नहीं है। तूने सगे रिश्तों को नहीं छोड़ी है। देखने जाएंगे तो असगर इसका भाई लगता था ना, इसकी माँ ने अगर उसके बाप से शादी की तो वो भाई हो गया। और सलमा के बच्चे शुरू से इसको फुप्पू फुप्पू ही बोलते हैं। फुप्पू किसको बोलते हैं? अब्बू की, अ, बहन को फुप्पू बोलते हैं ना। अगर कोई नाम से भी बोल ले तो भी इंसान वो लि-, रिश्ते का लिहाज करता है, लेकिन ये तो इसकी माँ के शादी करने के बाद में भी इसने वो रिश्ते का लिहाज नहीं की, उसके साथ में इसने चार घंटे निकाली, उसके साथ में मुंह काला की। तो वो बहन भाई वाले रिश्ते को जब यह औरत ने नहीं रखी, उसका भ्रम नहीं रखी, उसकी इज्जत नहीं रखी, तो इससे भाई बुलवा लेंगी तो हमें क्या लगेगा पिटारा के तू इसको भाई मानती है। हाँ, इससे बहन बुलवा के हम लोग मान जाएंगे कि तू इसकी बहन है, ये तेरा भाई है। अरे रहने दे पिटारा, तेरे ही सगे भाई का पता चला है कि वो अपनी सगी बेटियों को तक के नहीं छोड़ता है। तुम लोगों के घर में तो इतने गंदे रिश्ते, अब इसको बहन बुलवा रही है, अपनी, अ, इमेज ये करवा रही है कि हाँ भाई मैं बहन मानता है वो मेरे को और वो मेरा भाई है, तो इसके लिए मैंने उसको माफ कर दी, मेरे मामा का लड़का है। अरे रहने दे भाई, जब हर एक को ये चुटकी में भगा देती है, ramzan को क्यों नहीं भगाई? क्यों अगले दिन भी उसको वीडियो में दिखा रही है? क्योंकि इसकी जो बीमारी है ना, जो इसकी अम्मा ने बताई थी, उसका इलाज करता है ramzan। ramzan इसकी जरूरत है, वो इसको कभी भी नहीं निकालेंगी। और ramzan ने जो बोला है ना कि मैं जाते टाइम पे माफी मांग के जाऊंगा, कहीं नहीं जाएगा ये, देख लेना। ये इसी तरह से ड्रामे करके ramzan को रुकाना चाहती है, वरना बहुत सारे लोगों के साथ में इसके फड्डे हुए।
किसी के साथ में इस तरह का हुआ है कि माफ़ी मंगवा के फिर से इसने गले लगवा ली हो? नहीं, छुप छुप के भले ही रिश्ता रखी हो, लेकिन इस तरह से नहीं दिखाई। और लोग जो बोलते हैं ना कि बहुत ज़्यादा इसको हाईलाइट करती है और इनको शाउट आउट देती है, अब भुगतो भुगतो, तो भाई शाउट आउट नहीं देती है वो। अगर शाउट आउट देना रहता ना तो चैनल चलाने देती, शाउट आउट नहीं देती है, बल्कि इन लोग उसको शाउट आउट देते हैं, उसके वीडियो में काम करते हैं, कभी खुसरे बनते हैं तो कभी उनके साथ में प्रैंक करती है, कभी उनको डराती है। उन लोगों की वजह से वो कमा रही है करोड़ों रुपए, और उसमें से अगर थोड़ा बहुत पगार के तौर पे दे रही है ना तो पूरा घिसवा रही है, पूरे घर का काम करवा रही है। तो जो लोगों की ये सोच है ना कि वो बैठ के इनको हाईलाइट कर रही है, इनको शाउट आउट दे रही है, तो सोच है ना तुम लोगों की गलत है। वो शाउट आउट नहीं दे रही, इन लोग नहीं रहेंगे, सोचो कि खली पिटारा और घोंचू क्या ही वीडियो बना लेंगे। तो इन लोगों को लक-, रखने का मकसद है ना सिर्फ और सिर्फ अपना चैनल चलाना है। हर तरफ से वो औरत है ना खुद का फायदा देखती है, वो दूसरों का फायदा नहीं देखती है। बाकी ramzan ने जो बोला है ना कि मैं जाऊंगा तो मैं माफ़ी मांग के जाऊंगा, तो तू कहीं नहीं जाएगा, कोई माफ़ी वाफ़ी कुछ नहीं मांगने वाला है। बस हाँ, वो दिन जो तूने लाइव किया उसके अंदर बैल सुनाई दे दी, उसने आए उन लोगों ने तुझे थप्पड़ों से मारे और उसके बाद में तेरा लाइफ प्राइवेट किए, फिर चैनल डिलीट कर दिए और उसके बाद में फिर देखे कि सब जो इसके चाटू है वो भड़क रहे हैं तो तेरे से अब वीडियो बनवा दिए। और अब आगे जाके कुछ और बात लेकर आएंगी ताकि ये जो कंट्रोवर्सी है ना ramzan पिटारा की जो कंट्रोवर्सी है उसके ऊपर से लोगों का ध्यान हटे, इसके लिए अब वो कोई और चीज़ लेकर आएंगी। जैसे कि उसने आज कोशिश भी की, उसने इस तरह का वीडियो डाली कि मोटी है ने संडी है ने पता नहीं टोंट मार रही थी और बोल रही थी कि सदका खाते अपने बच्चों पे ध्यान दो, ये करो वो करो। बाकी वो मोटी बीटी वो किसको बोल रही थी आप लोगों को पता ही है, वो राबिया कानी है मोटी, उसको बोल रही थी। दीदी की जो वाइफ है सेकंड वाली उसको बोल रही थी, सबके दो दो मर्द है, दो दो शादियां हैं बोल रही थी। तो ये भी वो अपने ही खानदान वालों को बोल रही थी क्योंकि उन्हीं की है दो दो शादियां। वो डीडी जो बैठ के उसको ब्लैकमेल कर रहा है तो उसको भी वो जवाब दे रही थी। और दूसरी बात पिटारा जो तूने ताना दे के गई है ना कि दो दो वाइफ सेकंड वाइफ इस तरह से जो भी तूने ताना दी है कि आ, नहीं हाँ दो दो वाइफ वाला थाना ताना दिए कि तुम लोग सेकंड हो, आ, दो वाइफे हो, तो पहले अपनी माँ को देख ले, तेरी माँ तो तीन हो गई, तीन तीन मर्द करी है तेरी माँ ने। तेरी वो आ, रुबीना बहन को देख ले, डीडी को देख ले जो तेरा यार था पहले, है ना, उन लोगों को देख ले। पहले तू अपनी माँ को ही देख लेना, तेरी माँ ने कितनी शादियां की है, बाद में दूसरों को ताने देना। और तू तो खुद ही सेकंड थर्ड फोर्थ बनी हुई रहती है, कभी किसकी तो कभी किसकी। तो दूसरों को बोलने से पहले अपने गिरबान में तो झांक के तेरी खुद की क्या औकात है। ये दूसरों को सेकंड बताती है और जलती इतना है ना कि बस कौसर के लिए अगर किसी ने हमदर्दी जता दिया तो मैं उनको सेकंड का ताना दूंगी। तो सेकंड तो तू है पिटारा, तू सलमा के हस्बैंड के मुंह लग के सलमा की असगर की सेकंड बनना चाहती थी, तू शादी करके एजाज की सेकंड बनना चाहती थी, तू रियाज की सेकंड बनना चाहती थी, तू तो हमेशा सबकी सेकंड बनी हुई रहती है। हाँ, गोचू से मंगनी हुई थी कौसर की, तू सेकंड बन के शादी कर ली। तू खुद अपनी औकात देख पिटारा, और तू खुद भी तो सेकंड है, पहले तेरी मदनी से मंगनी हुई थी ना, और वो मंगनी क्यों टूटी थी वो भी बता। उसकी असलियत क्यों नहीं बताती है कि मदनी से तेरी मंगनी क्यों टूटी थी? क्या देख लिया था उसने? मदनी था ना वो अच्छा आदमी था, मतलब उसको एक इज्जतदार औरत चाहिए थी। नैना को भी उसने वही रीज़न के लिए छोड़ा जो रीज़न के लिए उसने पिटारा को छोड़ा। पिटारा से उसकी मंगनी हुई थी और वो यहाँ वहाँ मुंह मारती थी और गंदे काम करते हुए वो पकड़ी गई थी। मदनी को पता चला, उसने फौरन मंगनी तोड़ा। ऐसे ही उसकी फिर नैना से शादी हुई और जब नैना का उसको पता चला कि इसका अफेयर है, मैं दुबई में रह रहा हूँ, सऊदी में, और ये वहाँ पे अफेयर चला रही है, तो उसने नैना को भी डिवोर्स दिया। तो वो इस किस्म का था मदनी। तो ये सब असलियतें बता पिटारा कि तू खुद कितनी घटिया औरत है, बाद में दूसरों को बैठ के टोंट करना सेकंड की और थर्ड की, घटिया औरत। अच्छा एक हिंट दूं, मदनी के साथ में इसकी मंगनी टूटने से ramzan का तो खैर कोई लेना देना नहीं था, लेकिन इनके ही खानदान के एक बंदे का लेना देना जरूर था जो कि उसने आंख से देख लिया था और फिर उसने मंगनी तोड़ दिया था पिटारा से। हिंट ही काफ़ी है, ramzan का लेना देना नहीं था लेकिन खानदान के किसी बंदे का था, समझ गए? अगर नहीं समझे तो टाइम आने पे खुल के समझाऊंगी। चले इंशाल्लाह फिर इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़। अरे हाँ, एक बात तो मैं बताना ही भूल गई, जो चैनल पे इसने ये वीडियो डाला है ना, वो चैनल पहले ही मैंने देखी थी, उसके ऊपर ramzan का नंबर था लेकिन अब नहीं है। ये वीडियो डालने के पहले पहले वो नंबर उसने वहाँ से डिलीट कर दिया, मतलब पिटारा ने डिलीट कर दी। तो यही था ना पिटारा, उसने नंबर डाल के रखा था तो अभी तो लोग कांटेक्ट कर रहे थे, कॉल कर रहे थे, अब तूने डिलीट करवा दी।